Hi everyone, this is Robin और एक बार फिर से मैं आप सभी को welcome करता हूं हमारे इस प्लेटफॉर्म पे, जहां पर हम डिस्कशन करेंगे ज्योमेट्री के इस पार्ट का। तो देखिए, इसमें आपका quantum cat का लेवल वन के क्वेश्चंस को मैं लूँगा, जिसमें आप ग्यारह से लेके बीस तक के क्वेश्चंस का डिस्कशन देखेंगे। Quantum cat की बुक को मैं बहुत ज़्यादा महत्वपूर्णता देता हूँ, क्योंकि इसमें पता है क्या होता है, इसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स आपको कुछ ही सवालों में मिल जाते हैं, चीज़ें रिपीटिव नहीं होती हैं। तो इस तरीके के क्वेश्चन या इस बुक को फॉलो करने से आपको ये फ़ायदा बहुत ज़्यादा मिल जाता है। वो आपको खुद को अभी फ़र्क नज़र आएगा, क्योंकि हर क्वेश्चन में आपका एक नया कॉन्सेप्ट यूज़ हो रहा होगा और क्वेश्चन की लैंग्वेज आपको इस तरीके की मिलती है कि वो आपने एग्जाम में देखी भी नहीं होती है। तो चीज़ें आपको नई भी लगती हैं और एग्ज़ाम की अगर आप तैयारी कर रहे होते हैं तो चीज़ें आपको नई लगनी भी चाहिए। टी आर टू का एग्ज़ाम आपका आने वाला है ट्वेंटी नाइनटीन का, जो लोग मेंस लिखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। और अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर जाकर रॉबिन शर्मा वन नाइन नाइन पर जाकर मैसेज करके अपने डाउट पूछ सकते हैं। तो स्टार्ट करेंगे। ये कुछ मेरे बारे में जानकारी। My name is Robin. पहला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, लेवल वन का इलेवन क्वेश्चन है, आपको यहाँ पर दिया गया है। तीन सिटीज़ हैं, तीन शहर हैं, फतेहपुर, बाराबंकी और लखनऊ। वो क्या है, तीनों बहुत फेमस हैं। आपको दिया गया है कि फतेहपुर क्या है, बयालीस किलोमीटर दूर है किससे, बाराबंकी से। तो यहाँ पर मैं आपसे बोल देता हूँ कि भाई फतेहपुर से जो आपका बाराबंकी है वो कितना दूर आपको दिया गया है, फोर्टी टू किलोमीटर। उसके बाद आपको दिया गया है कि भाई फतेहपुर और लखनऊ के बीच में जो आपकी डिस्टेंस है वो कितनी है, सिक्सटी सिक्स। तो मैंने आपसे यहाँ पर कहा कि भाई फतेहपुर और उसके बाद आपका जो लखनऊ है, इनके बीच में जो आपको डिस्टेंस दिया गया है वो कितना है, sixty six kilometre. Which of the following can not be, which of the following can not be the distance between Barabanki and Lucknow. तो भाई बाराबंकी और लखनऊ के बीच में निम्नलिखित दिए गए ऑप्शन में से कौन सी जो डिस्टेंस है वो नहीं हो सकती है। तो देखिए, मैं यहाँ पर आपसे दो तरीके बात करूंगा कि आपका फतेहपुर और लखनऊ के बीच में मैक्सिमम डिस्टेंस कितनी हो सकती है। तो मैं आपसे बोलूँगा कि फतेहपुर, बाराबंकी और यहाँ पर आपका लास्ट में हो जाएगा लखनऊ। तो आपने यहाँ पर बोला कि आपने किस तरीके से इस चीज़ को ले सकते हैं कि भाई मैंने फतेहपुर को यहाँ रखा, बाराबंकी को यहाँ पर और उसके बाद लखनऊ को यहाँ पर। सेकंड कंडीशन आपको दी गई थी कि भाई फतेहपुर से लखनऊ जो आपका है वो कितना है, सिक्सटी सिक्स किलोमीटर है। तो मैंने आपसे कहा कि भाई आप क्या कीजिए, पहले आप फतेहपुर से बाराबंकी के लिए जो आपने डिस्टेंस बोला है वो कितना बोला है, फोर्टी टू किलोमीटर। उसके बाद मैं आपसे कहूँगा कि भाई बाराबंकी से लखनऊ अगर आपको देखना है तो आप देख लीजिए कि भाई आपका कितना डिस्टेंस बनेगा, देख लीजिए कि आपका वो सिक्सटी सिक्स किलोमीटर बन जाएगा। क्योंकि आपको क्या दिया गया था कि फतेहपुर और लखनऊ के बीच में डिस्टेंस और फतेहपुर और फोर्टी, फतेहपुर और बाराबंकी के बीच में डिस्टेंस। तो ये वाला कंडीशन तो आपका बनेगा नहीं। आपके पास एक कंडीशन बन सकती है जब आप ये कहेंगे कि भाई फतेहपुर से बाराबंकी आपका कितना हो गया फोर्टी टू और उसके बाद फतेहपुर से लखनऊ आपका कितना हो गया सिक्सटी सिक्स। अब ये जो बीच का डिस्टेंस है वो कितना बनेगा, सिक्सटी सिक्स माइनस फोर्टी टू यानी कि ट्वेंटी फोर आपका मिनिमम डिस्टेंस इन दोनों के बीच में आना चाहिए था।
अब आपको यहाँ पर 24 से नीचे सिर्फ एक ही ऑप्शन दिया गया है। मिनिमम डिस्टेंस इनके बीच में आपने निकाली है कि भाई 24 तो होनी ही होनी चाहिए थी, और यहाँ पर आपको मिल जाता है कि 23। तो क्या आप ये नहीं बोलेंगे कि भाई ये तो ऑप्शन आपका हो ही नहीं सकता, जो कि आपको क्वेश्चन में पूछा गया है कि, कि which of the following can not be the distance between Barabanki and Lucknow. तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बस थोड़ा सा समझना है कि चीज़ें कैसे हैं, बाकी चीज़ें आपको आसान ही लगेंगी। नेक्स्ट है आपको यहाँ पर एक फिगर दी गई है और इस फिगर में आपसे क्या बोला गया है, in the adjoining figure O क्या है, सेंटर है आपका सर्कल का। ए सी बी डी क्या है, दो कॉर्ड हैं आपको यहाँ पर ए सी और उसके बाद ये बी डी आपको दो कॉर्ड दी गई हैं। इनके बारे में बोला गया है कि भाई ये आपका टी पर जाकर मिलती हैं जो कि सर्कल के बाहर है, आउटसाइड the circle है। ओ टी क्या करता है, ओ टी जो आपका सेंटर से इस टी के बीच का जो लेंथ है ये आपका बाइसेक्ट करता है सी डी को, यानी कि अगर मैं सी डी को यहाँ पर ज्वाइन कर दूंगा तो सी डी को क्या करेगा, ये बाइसेक्ट करेगा। ओ ए और ओ बी यानी कि ये और ये जो कि रेडियस है इनकी वैल्यू आपको दी गई है कितनी, 8 सेंटीमीटर। ओ टी की वैल्यू है आपके पास कितनी, ये जो ओ टी आपको दिया गया है इसकी वैल्यू कितनी है आपके पास 17 सेंटीमीटर। आपको बताना है कि भाई रेशो बता दीजिए ए सी और बी डी, कहाँ है ए सी, यानी कि ये वाला और ये वाला वैल्यू जो है इनके बीच में आपको रेशो बताना है। तो यार ये तो एक रेशो एक ही होगा, इसमें तो कुछ टाइम ही नहीं लगेगा, आप यहाँ पर सीधा सीधा मार्क कर देंगे नन ऑफ अबव। मैंने इसे क्यों कहा, देखिए आपको इन्होंने बोल दिया था कि भाई सी डी को बाइसेक्ट करते हैं, ये कौन, ए टी और बी टी। अब ऑब्वियसली अगर इन्होंने बाइसेक्ट किया है तो क्या आप ये नहीं कहेंगे कि भाई ये जो पॉइंट है ये आपका सेम इक्वल दूरी पर है, यानी कि इनका जो डिस्टेंस है यहाँ से वो इक्वल रहा होगा। अब ऑब्वियसली अगर ये इक्वल है, ये इक्वल है, तो ये वाली लेंथ भी आपकी इन दोनों की इक्वल होनी चाहिए थी। तो इसी वजह से आप बोल देंगे सीधा सीधा कि भाई जो आपसे रेशो पूछा गया है ए सी और बी डी का, वो आपका क्या होगा, वन रेशो वन होगा। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपको दिया गया है in the adjoining figure A B C क्या है आपके पास एक रेक्टेंगल है, उसमें बोला गया है कि भाई डी एफ और सी एफ यानी कि डी एफ और सी एफ आपके क्या हैं, ये इक्वल हैं। उसके बाद ए ई क्या है, 3 गुना है बी ई का, यानी कि इस वैल्यू का ये 3 गुना है। अगर मैं इसे 1 मान लूँगा तो ये कितना हो जाएगा 3, और इसी हिसाब से ये आपका रेक्टेंगल है तो ये आपका 2 हो जाएगा और ये आपका 2 हो जाएगा, क्योंकि इसको टोटल मेरे को 4 रखना था, इसको मुझे 4 रखना था। What is the value of E O F, E O F आपको इसकी वैल्यू बतानी है। अगर आपको डी एफ ओ यानी कि ये वाली वैल्यू दी गई है 28 और ये वाली वैल्यू दी गई है 42। देखिए इसमें क्या करना होता है ना, इसमें आपको बस है कि आपको यहाँ पर एक काल्पनिक रेखा बनानी होती है। अब आप बोलेंगे कि भाई ये भी आपका 28 हो जाएगा क्योंकि ये रेक्टेंगल है, पैरेलल है ये दोनों, आपका ये वाली लाइन और ये वाली लाइन। इसी तरीके से ये आपका 42 हो जाएगा, दोनों का सम करना होगा, सम आप कर सकते हैं, 70 आपका यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। फालतू का डेटा दिया गया था ये रेशो वगैरह, सीधे सीधे आपसे एंगल पूछा गया था, बस आपको यहाँ पर इन दोनों का सम करना था और आंसर आपका आ गया।
नेक्स्ट आपसे बोला गया है कि भाई ए बी सी डी क्या है, एक स्क्वायर है, और ए ओ बी के बारे में बोला गया है कि वो क्या है, एक रेक्टेंगल ट्राइंगल है। डी ओ सी यानी कि डी ओ सी आपको ये वाली जो वैल्यू है ये वैल्यू बतानी है कि ये कितनी होगी। तो देखिए आप मुझे बताएंगे कि पहले तो ये हो गया आपका एक स्क्वायर, और स्क्वायर के अंदर आपको एक इक्विलेटरल ट्राइंगल दे दिया गया कि भाई आप एक चीज़ मुझे बताएंगे कि क्या ये वाली लेंथ आपको इन्होंने ये वाली लेंथ के इक्वल दी है नहीं दी है, क्योंकि ऑब्वियसली अगर ये इक्विलेटरल ट्राइंगल है सारी लेंथ इक्वल होंगी, ये सारी इक्वल होंगी। अभी स्क्वायर था तो ये वैल्यू और इसकी वैल्यू के भी इक्वल थी, यानी कि यहाँ से आप बोलेंगे कि भाई ये वाला अगर एंगल थीटा है तो ये वाला भी एंगल थीटा होगा, क्योंकि ये समद्विबाहु त्रिभुज बन गया आपका डी ए ओ। और अगर ए ओ बी आपका एक इक्विलेटरल ट्राइंगल है तो ये आपका कितना हो जाएगा सिक्सटी, ये आपका कितना हो जाएगा सिक्सटी। अगर मैं थीटा निकालने की बात करूं तो ये वाला वैल्यू कितना है आपका थर्टी, तो ये थीटा थीटा यानी कि टू थीटा की वैल्यू कितनी होनी चाहिए थी एक सौ अस्सी माइनस तीस यानी कि डेढ़ सौ, यानी थीटा की वैल्यू होनी चाहिए आपके पास सेवेंटी फाइव। अब ये वैल्यू सेवेंटी फाइव है तो ये भी आपकी सेवेंटी फाइव हो जाएगी इधर। बस ये वाला एंगल अगर एक्स मानूंगा तो क्या होगा, तीन सौ साठ में से बाकी एंगल्स को माइनस कर दीजिए कि भी तीन सौ साठ में से कितना माइनस करना पड़ेगा, पचहत्तर और पचहत्तर डेढ़ सौ और साठ दो सौ दस। अब डेढ़ तीन सौ साठ में से दो सौ दस माइनस करते हैं तो कितना आता है, वन फिफ्टी आता है, और ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ से ये दे देगा correct answer. In a triangle A B C आपको बोला गया कि भाई बी सी और सी डी आपके क्या हैं, इक्वल हैं, बी सी और सी डी आपको इक्वल दिए गए हैं। उसके बाद आपको दिया गया है कि भाई ए बी सी और B A C, A B C ये वाला एंगल जो पूरा है और B A C, B A C और ये वाला जो एंगल है, ये वाला एंगल जो है आपका, इन दोनों का डिफरेंस आपको दिया गया है तीस डिग्री। मेजरमेंट बता दीजिए A B D, A B D यानी कि ये वाला जो एंगल है अगर मैं इसको अल्फा बोलता हूँ, इसकी वैल्यू आपसे पूछी है। तो चलिए कोशिश करते हैं इसे सॉल्व करने की। अब देखिए मैं आपसे बात करता हूँ ए बी डी एंगल जो आपको बताना है, ये जो एंगल है आपका ए बी डी, मैं आपसे बोलता हूँ, मैं इसे अल्फा मान लेता हूँ कि भाई अल्फा की वैल्यू अगर मैं निकालूंगा तो क्या बोल सकता हूँ मैं इसे, मैं आपसे कहूँगा कि भाई एंगल ए बी सी में से आप क्या माइनस कर दीजिए, आप angle D B C, D B C minus कर दीजिए, ये वाला एंगल माइनस कर दीजिए, ये वाला जो एंगल है, तो आपके पास अल्फा की वैल्यू आ जाएगी। अब, अब क्या कर सकता हूँ भाई, ए बी सी का वैल्यू तो मुझे यहाँ पर नहीं पता है, लेकिन मुझे ये पता था कि भाई ए बी सी और बी ए सी का डिफरेंस मुझे दिया गया था। तो अगर मैं कुछ बी ए सी को यहाँ पर लाने की कोशिश करूँगा तो क्या मैं आंसर निकाल पाऊंगा? मैं बिल्कुल निकाल पाऊंगा। अब देखिए डी बी सी की बात करता हूँ मैं आपको, ये वाली साइड और ये वाली साइड इक्वल दे दी गई है, यानी कि ये वाला एंगल अगर ये मैं आपके लिए एक्स मानता हूँ तो ये आपका इस एंगल के इक्वल हो जाएगा एक्स के इक्वल, यानी इस डी बी सी को आप क्या लिख सकते हैं, ये आपका हो जाएगा angle A B C minus D B C को आप क्या लिख पाएंगे, यहाँ पर इसको लिख पाएंगे आप एंगल बी डी सी, ये आप लिख पाएंगे नहीं लिख पाएंगे। अब देखिए एंगल बी डी सी की मैं बात करूं आपसे, बी डी सी ये आपका बी ए डी ये वाला जो त्रिभुज है, ये आपका एक नंबर जो त्रिभुज है, इसके ये बाहर वाला जो कोण है, मतलब opposite to the alternate angle ये वाला एंगल है, यानी कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपके इसके इक्वल होंगे, होने चाहिए थे नहीं होने चाहिए थे। तो आप यहाँ से क्या लिख लेंगे कि भाई A B C minus B D C का वैल्यू आपका क्या हो जाएगा, ए B D plus angle B A D, ये आपका हो जाना था। अब देखिए आपको पता है कि जो बी ए डी एंगल है आपका, बी ए डी और उसके बाद A B D, A B D को ही तो आपने अल्फा माना था, तो ये अल्फा है और ये भी आपका अल्फा हो गया, यानी माइनस अल्फा आपका इधर जाएगा तो इधर आपका टू अल्फा हो जाएगा और इधर आपका क्या हो जाएगा A B C minus B A D. अब ये आपको अगर मैं बात करूं बी ए डी आपको यहाँ पर आ गया है, तो आप मुझे एक बात बताएंगे कि भाई इस तरीके से अगर आपने चीज़ें देखी कि भाई ए बी सी और बी ए डी का वैल्यू अगर आप ये बी ए सी दिया हुआ है क्या, बी ए सी या फिर बी ए डी इक्वली तो होंगे, ये बी ए सी या बी ए डी इक्वली होंगे, इसे मैं सी भी लिख सकता हूँ। अब इसकी वैल्यू आपको तीस दी गई है, अल्फा की वैल्यू कितनी हो जाएगी तीस बटे दो यानी कि पंद्रह डिग्री आपका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। बस क्वेश्चन जो आपको दिया गया है उसको ही फॉलो कीजिए और कुछ कोशिश कीजिए कि आप क्या चीज़ें एडजस्ट कर पाएँ, आसानी आपको लगने लगेगी। आपको दिया गया है एक trapezium A B C D, A B क्या है उसमें पैरेलल है सी डी के, बी डी क्या है परपेंडिकुलर है ए डी के। बना लेते हैं ट्रेपेजियम बना लेते हैं। ये आपका ट्रेपेजियम मैंने यहाँ पर बनाने की कोशिश करी है पूरी पूरी। ये हो गया आपका ए, ये हो गया आपका बी, ये हो गया आपका सी और ये हो गया आपका डी। ट्रेपेजियम आपने बना लिया भाई। ए बी आपका बोला गया है डी सी के पैरेलल है, बी डी परपेंडिकुलर है किस पे, ए डी पर। तो यहाँ से मतलब ये जो वैल्यू है ना आपका ये वाला, ये आपका क्या है परपेंडिकुलर है इस वैल्यू पर। ओके, ये आपको इन्होंने दिया है। ए सी क्या है परपेंडिकुलर है बी सी पर, अभी ठीक है, ये भी आपका परपेंडिकुलर दे दिया इन्होंने, ये भी आपका परपेंडिकुलर हो गया बी सी पर। अब ए डी और बी सी की वैल्यू इन्होंने दी है कि भाई ये जो दोनों वैल्यू है ना ये आपकी क्या है इक्वल है और इनकी वैल्यू कितनी है पंद्रह, ये आपको उन्होंने प्रोवाइड कराया है। ए बी की वैल्यू इन्होंने दी है आपको कितनी पच्चीस है। ओके, उसके बाद एरिया बता दीजिए ट्रेपेजियम का। तो देखिए ट्रेपेजियम का एरिया निकालने के लिए पहले आपको ये दोनों पैरेलल साइड निकालनी पड़ेंगी और उसके बाद आपको इन दोनों के बीच में क्या निकालनी पड़ेगी परपेंडिकुलर डिस्टेंस। ठीक है, ये आपको निकालना पड़ेगा। देखिए मैंने देख लिया है कि मुझे कैसे अप्रोच करना है, अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे ना तो आप भी समझ पाएंगे इस चीज़ को। ये जो परपेंडिकुलर मैंने ड्रॉ किया है इसे आप एम मान लीजिए और इसे आप एन मान लीजिए। अब आप एक मुझे बात बताएंगे, ये आपका पंद्रह है, ये आपका पूरा पच्चीस है और ये आपका क्या है एक राइट एंगल ट्रायंगल है। तो क्या आप डी बी वैल्यू यहाँ पर देख पाए नहीं देख पाए? ये आपका पाँच इंटू तीन है, ये आपका पाँच इंटू पाँच है, तो डी बी की वैल्यू मैं क्या आपसे नहीं कह सकता कि ये पाँच इंटू चार होगा ट्रिपलेट से? तो यानी कि डी बी की वैल्यू आपने निकाल ली, यहाँ से कितनी आ गई वो ट्वेंटी, तो ये वाला वैल्यू आपका कितना हो गया ट्वेंटी, डी बी का वैल्यू, और सेम आपका सी ए का वैल्यू ये भी कितना हो गया ट्वेंटी। अब देखिए एक right angle triangle A D B के अंदर आप जो परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं डी एम, क्या आप इस डी एम की वैल्यू नहीं निकाल सकते? ये आपको पता है ये कितना होता है ए डी जो कि आपका पंद्रह है, उसके बाद डी बी जो कि आपका बीस है और डिवाइडेड बाई आपका ए बी जो कि आपका पच्चीस है। ये आपको करना था।
पाँच से अगर कट करूँगा तो तीन हो जाएगा और ये चार हो जाएगा और डी एम की वैल्यू आपने निकाल ली बारह, यानी कि जो आपको एरिया निकालना है ना ट्रिपेजियम क्या, उसने आप में उसने क्या किया, आपने परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकाल ली। अब देखिए यहाँ पर मैं लिखने लिखता चलता हूँ कि भाई जो एरिया होगा आपका ट्रिपेजियम का वो कितना होगा, हाफ ऑफ परपेंडिकुलर जो कि आपने निकाल लिया है बारह, और उसके बाद सम ऑफ द साइड्स, जिसमें एक साइड आपके पास पच्चीस है, अब दूसरी साइड आपको चाहिए थी बस। अब देखिए ये साइड आपके पास पच्चीस है, ये आपको नहीं पता है। अब मैं यहाँ से बात करता हूँ डी ए एम की, डी ए एम वाले ट्रायंगल की। आपने क्या निकाल लिया, डी एम की वैल्यू निकाल ली, ये कितनी निकाल ली आपने बारह। तो क्या आप ए एम की वैल्यू नहीं निकाल पाएंगे? आप बिल्कुल निकाल लेंगे, पाइथागोरस लगा दीजिए। पाइथागोरस अगर आप यहाँ पे, लेकिन आप पाइथागोरस मत लगाइए। देखिए अगर आपको ये पता होगा कि किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर अगर आप यहाँ पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, अगर ये राइट एंगल ट्रायंगल होता है, मैं इसे आपका ए बी सी बोल देता हूँ, तो आप बोलेंगे भाई ऐसी कंडीशन में जो आपका बी सी का स्क्वायर होगा, मैं यहाँ से अगर आपसे बोलूँ कि भाई बी सी का स्क्वायर क्या होगा, तो आप बोलेंगे कि भाई आपका ये हो जाएगा C D into C A, ये आपने पढ़ा होगा। तो अगर आप ए डी सी की बात करते हैं तो आप इसमें क्या कर सकते हैं, आप इसमें सीधे सीधे ए एम की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर मैं ए डी बी की भी बात करूं वहां से भी निकाल सकता हूं। अगर मैं पूरे ए डी बी में लूँ तो यहाँ से आपका ए एम को अगर मैं बात करूंगा तो ये कितना हो जाएगा, A D square, A D square upon A B, A D square upon A B, ये आपका हो जाएगा। अब ए डी स्क्वायर क्या है आपका, पंद्रह स्क्वायर दो सौ पच्चीस, ए बी आपका क्या है, ए बी आपका है पच्चीस, ये आपका कितना हो जाएगा, नौ आ जाएगा, यानी कि ए एम की वैल्यू आपने निकाल ली नाइन, ये नाइन है, ये भी नाइन हो जाएगा, और बचा हुआ एम एन आपका कितना हो जाएगा, पच्चीस माइनस नाइन, पच्चीस माइनस अठारह यानी कि सात, ये सात है तो ये भी आपका सात होगा, यानी कि आपने दूसरी साइड निकाल ली सात, दो से कितना जाएगा छः, पच्चीस और सात कितने होंगे आपके बत्तीस, बत्तीस इंटू छः आपको करना था, तो कितना हो जाएगा ये आपका आंसर वन नाइन्टी टू आ जाएगा, और जो कि आपको देगा ऑप्शन नंबर वन यहाँ से करेक्ट। नेक्स्ट आपको दिया गया है एडजॉइनिंग फिगर है, वो आपका यहाँ पर सेंटर है सर्कल का, रेडियस आपको बोला गया है ओपी है जो कि बाइसेक्ट करता है रेक्टेंगल ए बी को, ए बी सी डी को राइट एंगल पे। डी एम और एन सी, डी एम और एन सी इनकी वैल्यू आपको कितनी दी गई है, ये भी दो है और ये भी आपका दो है। ए आर और एस बी की वैल्यू दी है, अब भी ये आपका वन है और ये भी आपका वन दिया गया है। के एस की वैल्यू चार दी गई है, ये वाला जो वैल्यू है इसकी वैल्यू है चार। ओ पी जो कि इनकी रेडियस है उसकी वैल्यू है पाँच। बता दीजिए भाई ट्रायंगल क्या, रेक्टेंगल का एरिया क्या होगा। तो देखिए रेक्टेंगल का एरिया निकालने के लिए आपको इसकी लेंथ चाहिए थी और ब्रेड्थ चाहिए थी। लेंथ तो आपको उन्होंने दे दिया, ये चार है तो ये भी आपका चार होगा, यानी कि लेंथ आपके पास कितनी आ गई, पाँच और पाँच दस। अब दस में आपको मल्टीप्लाई करना है ये वाला जो वैल्यू है। <clears throat> अभी कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, देखिए आप एक चीज़ ध्यान दीजिए, अगर मैं इसको यहाँ से आपका ये ड्रॉ करूँ, ये बोला है कि परपेंडिकुलर है, तो क्या मैं यहाँ से ओके निकाल सकता हूँ, क्योंकि ये वाली वैल्यू मेरे को दी गई है चार, रेडियस है मेरे पास पाँच, तो मेरे पास तीन आ जाएगा। उसके बाद अगर मैं पूरे की बात करूँ इस एल ओ की और यहाँ से मैं कैलकुलेट करने की कोशिश करूँ, तो क्या मैं ओ एल की वैल्यू कैलकुलेट कर सकता हूँ, वो कितना आ जाएगा भाई, ये वाली वैल्यू आपके पास कितनी है, एल एन की वैल्यू दी थी ना आपको शायद, नहीं दिया है। तो आप एक चीज़ यहाँ से और क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर पाइथागोरस लगाने की अगर कोशिश करेंगे तो ये आपका देखिए पूरा देखिए, अगर मैं आपसे यहाँ पर बात करूँ ओ एन का स्क्वायर, अगर आप ओ एन का स्क्वायर करेंगे तो ओ एन का स्क्वायर करके आपको 25 आ जाएगा। उसके बाद आपका क्या हो जाएगा, ओ एल, ओ एल का स्क्वायर हो गया, प्लस आपका क्या बचा, आपका एल एन का स्क्वायर, और एल एन की वैल्यू आपको कितनी मिली दी थी, ये आपको मिली थी तीन, क्योंकि ये पूरा पाँच है तो ये आपका दो है, तीन हो जाएगा, ये हो गया आपका कितना, नौ। तो ओ एल की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, ओ एल की वैल्यू आ गई आपके पास फोर। तो देखिए ये आपका तीन है, पूरा आपका चार है, तो ये आपका कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, और ये भी आपका फिर वन हो जाएगा। बस टेन इंटू वन आपको करना है, कितना आंसर हो जाएगा, टेन सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा एरिया आपके इस रेक्टेंगल का। In the given figure circle A B क्या है, डायमीटर है जिसकी लेंथ है बीस, बी सी क्या है, लेंथ है सोलह। लेंथ बता दीजिए सी ओ की, सी ओ की, जबकि सी ओ क्या है, परपेंडिकुलर है, तो सी ओ आपका क्या है, परपेंडिकुलर है। ए बी की वैल्यू है आपके पास कितनी, बीस, बी सी की वैल्यू है सोलह। देखिए अगर ये डायमीटर है और मैं यहाँ से आपका ड्रॉ करूंगा इसे, तो आप बोलेंगे ना भाई ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, आप बोलेंगे कि ये आपका क्या है, चार इंटू चार, ये आपका क्या है, चार इंटू पाँच, तो ये आपका क्या होगा, चार इंटू तीन होगा, यानी कि ये वाली वैल्यू आपने निकाल ली बारह। तो किसी भी rectangle, I mean right angle triangle के अंदर जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है वो कितना होता है, आप उसी यहाँ से क्या कैलकुलेट करेंगे, बारह इंटू सोलह डिवाइडेड बाई बीस, ये आपका सीधा सीधा यहाँ से कैलकुलेशन आएगा। और मुझे नहीं लगता कि आपको इसको कैलकुलेट करने में ज़्यादा टाइम लगेगा। ये कितना आ जाएगा, लगभग लगभग ये आ जाएगा आपका सीधा सीधा नाइन पॉइंट सिक्स। तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन यहाँ से करेक्ट। नेक्स्ट है in the adjoining figure B D क्या है आपका, डायमीटर है सर्कल का, बी सी ए की वैल्यू है फोर्टी वन। तो अगर ये आपका डायमीटर है तो ये वाला वैल्यू पूरा कितना हो जाएगा, नाइन्टी हो जाएगा, क्योंकि आपका सेमी सर्कल में बना हुआ एंगल नाइन्टी डिग्री होता है। अब ये फोर्टी वन है तो सेम कॉर्ड पर बना है तो ये भी फोर्टी वन हो जाएगा। इस वाले वैल्यू पूछी आपको, ए बी डी की वैल्यू पूछी है तो कितना हो जाएगा, नब्बे, फोर्टी वन, फोर्टी वन, और इसका सम आपका नाइन्टी होना चाहिए था, यानी कि फोर्टी नाइन आपका आ जाएगा, और ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपको दिया गया है each interior angle of a regular polygon exceed करता है अपने एक्सटीरियर एंगल से एक सौ बत्तीस से कितनी साइड होंगी पॉलीगन की। तो देखिए आप यहाँ पर ऑप्शन के थ्रू चेक कर लीजिए, जो आपका एक्सटीरियर एंगल होगा, अगर मैं आपसे एक्सटीरियर एंगल की बात करता हूँ कि एक्सटीरियर एंगल आपका कितना होगा, तीन सौ साठ नंबर ऑफ साइड्स पहले आप पंद्रह ले लीजिए, तो कितना आ जाएगा आपका ये चौबीस आ जाएगा, जब आपने एन की वैल्यू कितनी ली है पंद्रह, ठीक है। अब अगर आपका ये एक्सटीरियर एंगल है तो इंटीरियर एंगल कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी में से चौबीस माइनस कीजिए, कितना आएगा एक सौ छप्पन। अब इन दोनों का डिफरेंस देख लीजिए, क्या एक सौ बत्तीस आ रहा है, बिल्कुल एक सौ बत्तीस आ रहा है, यानी कि आपकी साइड कितनी हो जाएंगी, पंद्रह हो जाएंगी, और ऑप्शन नंबर आपका यहाँ से बी हो जाएगा correct. So this was the.